ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। राधे राधे सभी लोग। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Shivangi vlogs में। दोस्तों, इंदिरा एकादशी बहुत ही मुख्य होती है, क्योंकि इस एकादशी में हम जो भी फल प्राप्त करते हैं वो अपने पितरों को हम स्वयं दान कर सकते हैं। तो दोस्तों, पितृपक्ष में पड़ने वाली इंदिरा एकादशी का व्रत आपको 28 सितंबर को रखना है। जैसा कि आपको पता है कि इंदिरा एकादशी जो होती है वो पितरों के निमित्त होती है। तो चलिए इंदिरा एकादशी की जो व्रत कथा है उसको आज अच्छे और श्रद्धा मन भाव से सुनते हैं। दोस्तों, इंदिरा एकादशी का व्रत 28 सितंबर शनिवार को रखा जाएगा। अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी की तिथि को इंदिरा एकादशी का व्रत होता है। पौराणिक कथा के अनुसार जो व्यक्ति इंदिरा एकादशी का व्रत रखकर भगवान विष्णु की पूजा करता है उसके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। मृत्यु के बाद उसे भी स्वर्गलोक में स्थान मिलता है। यदि आप अपने पितरों को तृप्त करके मोक्ष दिलाना चाहते हैं तो आपको विधि विधान से इंदिरा एकादशी का व्रत करना चाहिए। पूजा के समय इंदिरा एकादशी का व्रत की जो कथा है उसको ज़रूर पढ़ें, इससे व्रत पूर्ण होगा और पुण्य लाभ भी प्राप्त होगा। तो चलिए जानते हैं इंदिरा एकादशी की व्रत कथा। राधे राधे सभी लोग। थोड़े से हाथ में पुष्प इत्यादि लेकर हमें कथा सुननी चाहिए। एक बार युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से अश्विन कृष्ण एकादशी व्रत की महिमा बताने का निवेदन किया। इस पर भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि इसे इंदिरा एकादशी के नाम से जानते हैं, जो पापों को नष्ट करके पितरों को मुक्ति प्रदान करता है। इतना ही नहीं, जो केवल इंदिरा एकादशी की व्रत कथा सुन लेता है उसे वाजपेयी यज्ञ कराने के बराबर फल प्राप्त होता है। इस व्रत की कथा कुछ इस प्रकार है। सतयुग में महिष्मती नगर पर राजा इंद्रसेन का शासन था। उसका राज्य हर प्रकार से सुख और सुविधाओं से भरा था। धन और धान्य की कोई कमी नहीं थी। एक दिन नारद जी इंद्रसेन के राज दरबार में प्रकट हुए। देवर्षि को देखकर राजा ने उनका आदर सत्कार किया और उसके आने का कारण जानना चाहा। पर नारद जी ने कहा कि वे यमलोक गए हैं।
जहाँ पर तुम्हारे पिता से मुलाकात हुई थी। उन्होंने तुम्हारे लिए कुछ संदेश भेजा है। नारद जी ने इंद्रसेन को बताया कि वे एकादशी का व्रत करते थे, किसी कारणवश उसमें विघ्न पड़ गया था, उसकी वजह से उनको यमलोक में यमराज के निकट समय काटना पड़ रहा है। यदि तुम चाहो तो इंदिरा एकादशी का व्रत विधि पूर्वक करो, जिससे उनको मुक्ति मिल सकती है और वो स्वर्ग में स्थान पा सकते हैं। इतना सुनकर राजा इंद्रसेन ने नारद जी से कहा कि आप इंदिरा एकादशी की व्रत विधि बताएं, उसके अनुसार ही व्रत करेंगे। इस पर नारद मुनि ने कहा कि इंदिरा एकादशी के दिन तुम स्नान के बाद अपने पितरों के तर्पण, श्राद्ध आदि कार्य को करो। वहाँ पर भगवान शालिग्राम की मूर्ति का पूजन करो। उसके बाद ब्राह्मण को भोज कराओ, दान करो, दक्षिणा दो और गाय को कुछ भोजन अंश खिला दो। इसके बाद तुम भगवान ऋषिकेश की पूजा फल, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य, फल आदि से करो। रात के समय जागरण करना है। उसके अगले दिन दैनिक क्रियाओं से निवृत्त होकर पूजा पाठ करो। ब्राह्मण भोग, दान दक्षिणा दो, फिर पारण करते हुए व्रत को पूरा कर लो। नारद जी ने इंद्रसेन से कहा कि तुम विधि विधान से इंदिरा एकादशी का व्रत करोगे तो तुम्हारे पिता को अधोगति से मुक्ति मिल जाएगी, वे स्वर्ग लोक प्राप्त कर पाएंगे। इतना कहकर नारद जी वहां से चले गए। अश्विन कृष्ण एकादशी तिथि को इंदिरा एकादशी आई तो राजा ने नारद मुनि के बताए अनुसार व्रत पूजन किया, दान दक्षिणा देकर व्रत को पूरा किया। उस व्रत के पुण्य से उसके पिता को अधोगति से मुक्ति मिल गई और वे यमलोक से मुक्त होकर भगवान विष्णु के लोक चले गए। जब राजा इंद्रसेन की मृत्यु हुई तो उनको स्वर्गलोक की प्राप्ति हुई। श्रोतागण, चलो जान लेते हैं कि इंदिरा एकादशी का शुभ मुहूर्त कब है। दोस्तों, इंदिरा एकादशी का शुभ मुहूर्त शनिवार दोपहर दो बजकर उनचास मिनट पर शुभ मुहूर्त है और ये जो शुभ मुहूर्त है वो सुबह छः बजकर तेरह मिनट तक सिद्ध होगा। इंदिरा एकादशी का व्रत करने से आपके सभी पाप मुक्त हो जाते हैं। दोस्तों, ये व्रत करने से आपके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखें।